हेलो फ्रेंड, मैं संजना स्वागत करती हूँ आप सबका अपने यूट्यूब चैनल में। तो फ्रेंड, आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही अच्छी चटपटी नमकीन तीखी खटाई, जो कि फ्रेंड मीठी भी लगेगी, खट्टी भी लगेगी और तीखी भी लगेगी। तो फ्रेंड, आज हम बनाने जा रहे हैं कच्चे आम की मीठी खटाई, जो कि बहुत स्वादिष्ट बनती है और बच्चे बूढ़े सबको बहुत ही ज़्यादा पसंद आती है। तो फ्रेंड, इस रेसिपी को बनाने से पहले मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहूँगी, अगर आप लोग मेरे वीडियो में नए आए हैं तो प्लीज़ वीडियो को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, चैनल को लाइक कर दीजिएगा और एक प्यारा सा कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो फ्रेंड देखिए, यहाँ पे हमने ले लिया है आधा के जी आम, ये आधा किलो आम है। तो ये छोटे बहुत नहीं है ना, बहुत बड़े हैं, मीडियम साइज़ के आम हैं। तो ये आम हमने मार्केट में बहुत ही अवेलेबल है, बहुत ही अच्छे से मिल जाता है। आप किसी भी प्रकार का आम ले सकते हैं, छोटे बड़े मीडियम साइज़ के। और इस समय गर्मियों का सीज़न चल रहा है तो आम बहुत ईजिली से मिल जा रहा है। और गर्मियों में तो आम की रेसिपी ना बनाया तो फिर समझ लीजिए कुछ भी नहीं बनाया, क्योंकि आम तो सीज़न में ही आते हैं, तो सीज़न में इनकी रेसिपी हम बना करके खाते हैं। तो फिर देखिए, आम के हम इस तरीके से तरीके से पीछे की जो गांसी होती है ना, इसको काट लेंगे। जहाँ पे आम का पॉइंट लगा होता है डाली से, उसको हम इस तरीके से काट के निकाल देंगे। फिर इस तरीके से छीलन की सहायता से इसको हम छील लेंगे। तो जब इस तरीके से बहुत ज़्यादा ज़्यादा हमें नहीं छीलना है, हल्का हल्का ही छीलन लगाना है। आप चाहें तो चाकू से भी छील सकते हैं, आपको जैसा बेहतर पड़े आप उस प्रकार से आम को छील सकते हैं। कुछ लोग छील, वो कटर आता है ना छिलके वाला, उससे छीलते हैं, कुछ लोग इस तरीके से छीलते हैं। तो मैं तो छीलन से ही छीलती हूँ। जो जो आम का छिकला होता है ना, ये सख्त होता है, इतना नरम नहीं होता है। जैसे आलू का छिकला हो गया बगैर वो वैसे कोई सब्जी का छिकला हो गया, वैसा ये नहीं होता, ये थोड़ा सख्त होता है सारी चीज़ों से। तो इसको छीलना थोड़ा वो होता है, लेकिन हाँ कोई बात नहीं, छील छीलन से बहुत ही अच्छी तरीके से ये छील के तैयार हो जाता है। फिर देखिए, मैंने ये आम को छील लिया। अब मैं इसको आपको काट के दिखाऊंगी इसे हमें काटना कैसे है। जैसे मैंने काटा है, मैंने बताया, आप अपने अनुसार इसको काट सकते हैं। तो पहले हम बीच से दो टुकड़े कर लेंगे। फिर देखिए इसके हम बीज निकाल लेंगे। तो बहुत ही नरम है अभी ये, तो इजली इसका बीज भी सब निकल जाता है। अगर आपके पास जाली वाले आम आए हैं ना, तो आप उसका गूदा गूदा निकाल लीजिए और जो अंदर का पोर्शन होता है उसको आप फेंक दीजिए। तो इस तरीके से ये मेरे पास जाली वाला आम नहीं था, इसमें जाली पड़ी थी, लेकिन थोड़ी थोड़ी जाली पड़ी थी। ये देखिए कट नहीं रहा था ना जाली की वजह से, थोड़ी थोड़ी जाली थी, ज़्यादा जाली नहीं थी, तो आसानी से ये कट गया था। फिर इस तरीके से मैं इसके तीन चार टुकड़े कर लूँगी। एक आम में पांच टुकड़े मैंने कर लिए हैं। इसी तरीके से सारे आम के हम टुकड़े कर लेंगे।
फिर देखिए हमने गैस ऑन कर लिया है और गैस के ऊपर हमने कढ़ाई चढ़ा दिया है। कढ़ाई को देखिए, हम देख रहे हैं कि कढ़ाई गर्म हुई है कि नहीं। जब कढ़ाई गर्म हो जाएगी तब इसमें हम एक चम्मच भर करके तेल डाल देंगे। आप सरसों का ही तेल का इस्तेमाल करिए, क्योंकि कोई भी अचार खटाई हम बनाते हैं ना तो उसमें सरसों का तेल बहुत अच्छा लगता है और सरसों के तेल से बहुत ही ज़्यादा टेस्टी कोई भी अचार खटाई लगती है। टेस्ट इससे बढ़ जाता है, बहुत ही टेस्टी लगना स्टार्ट हो जाता है। तो देखिए यहाँ पे हमने सरसों का तेल डाल दिया है। तो सरसों का तेल बढ़िया गर्म हो जाएगा, खूब अच्छा सा झाग उठने लगेगा, तब इसमें हम डाल देंगे मेथी दाना। तो मेथी दाना आप डालिए यहाँ पे पहले, सबसे पहले मेथी दाना, क्योंकि मेथी दाना हार्ड होता है। फिर उसके बाद हम डाल देंगे जीरा। तो जी, आधा चम्मच जीरा, आधा चम्मच मेथी दाना, आधा चम्मच सौंफ जो खाने वाला चम्मच होता है उस, और आधा चम्मच मगरायल, चार चीज़ों को हम डाल देंगे। और इसको पंचफोरन भी आप बोल सकते हैं, जो पंचफोरन बोलते हैं ना कि हमने पंचफोरन से तड़का लगाया वो वो भी बोल सकते हैं। तो सारी चीज़ों को हम डाल देंगे। सारी चीज़ों में थोड़ा सा कलर चेंज हो जाएगा, बाकी और कुछ कुछ नहीं, बस थोड़ा सा कलर चेंज हो जाना चाहिए। जब कलर चेंज हो जाएगा तब हमें पता चल जाएगा कि हमारा पंचफोरन जो है अच्छे से चटक चुका है, अच्छे से ये बढ़िया से तैयार हो गया है। फिर जब ये अच्छे से चटक जाएगा, बढ़िया से भून जाएगा, तब इसमें हम डाल देंगे हल्दी पाउडर। तो हल्दी पाउडर डाल करके अच्छे से इसको हम चला देंगे। अभी इसी स्टेट पर हल्दी पाउडर डालेंगे ना तो इससे कलर टेस्ट दोनों बहुत ही अच्छे आएंगे। फिर इसमें हम डाल देते हैं नमक, वो सॉरी खटाई, जो हमने काट करके खटाई रखी हुई थी, खटाई को हम इसमें डाल देंगे। खटाई को डाल करके चलाते हुए हम इसको मिक्स करेंगे। देखिए इस तरह के, इस तरीके से हम धीरे धीरे चलाते हुए इसको मिक्स कर लेंगे। जब इस तरीके से मिक्स होगा ना तो बहुत ही अच्छी खटाई लगेगी, बहुत ही बढ़िया खटाई बन करके तैयार होगी, बहुत ही टेस्टी लगेगी। तो देखिए इस तरीके से हम इसको मिक्स कर लेते हैं। फिर इसमें उसको हमने मिक्स किया, थोड़ा सा नरम हो जाएगा, तब इसके बाद इसमें हम डाल देंगे नमक। तो नमक हम स्वाद के अनुसार डाल देंगे, क्योंकि काला नमक और सादा नमक दोनों नमक हम इसमें स्वाद के अनुसार डाल देंगे और डाल करके इसको हम अच्छे से फिर से मिक्स करेंगे। तो काला नमक डालने से ना बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है। आप लोग अगर नहीं डालते तो, तो प्लीज़ डाला करिए, बहुत टेस्टी खटाई बन करके इस तरह से तैयार होती है। इतनी चटपटी मसालेदार, इतनी बढ़िया खटाई बन गई, यानी चटनी के जैसे भी आप इसका स्वाद ले सकते हैं ना, मीठी चटनी के जैसे। इसको हम प्रॉपरली चलाते हुए पकाएंगे थोड़ी देर। फिर इसमें हम डाल देते हैं आधा ग्लास के करीब पानी। तो पानी हम इतना डालेंगे कि खटाई हमारी गल जाए, इतना हम पानी इसमें डाल देंगे। और पानी डाल करके इसको हम ढक देते हैं। तो ढकने के बाद दो से तीन मिनट हम पकाएंगे, उसके बाद हम फिर से चेक कर लेते हैं। फिर देखिए इसमें हम डाल देंगे लाल मिर्च का पाउडर।
धनिया पाउडर। तो लाल मिर्च और धनिया पाउडर डाल देने से ना बहुत ही बढ़िया तड़के वाला टेस्ट आता है, बहुत ही अच्छी खटाई बन करके तैयार होती है। तो इस तरीके से आप लोग भी ज़रूर ट्राई करिएगा, मेरे कहने से बहुत बढ़िया बन करके तैयार होती है। तो देखिए हमने चलाते हुए इसको मिक्स किया, फिर हम ढक देंगे दो से तीन मिनट के लिए, मैक्सिमम पाँच मिनट लगते हैं और खटाई हमारी बहुत ही बढ़िया बन करके तैयार हो जाती है। तो देखिए फिर से हमने ढक्कन को हटाया है और अब हम चेक करेंगे कि हमारी खटाई पकी हुई है या नहीं पकी हुई है। तो देखिए हम इस तरीके से किसी भी चम्मच ले लेंगे, कोई भी चीज़ ले लेंगे तो उसमें से हम थोड़ा चेक करेंगे, अगर खटाई हमारी गल चुकी है तो वो फिर टूट जाएगी, नहीं गली तो नहीं टूटेगी। तो खटाई हमारी परफेक्टली थोड़ी थोड़ी कसर है, बाकी पक गई है। अब जो थोड़ी कसर है वो हम गुड़ में पकाएंगे। जब हमने गुड़ डाला हुआ है, ये आधा किलो हमने गुड़ लिया है, आधा किलो आम में आधा किलो ये गुड़ डालेंगे। अगर खट्टा आम है तो, अगर कम खट्टा आम है तो आप कम गुड़ का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर खट्टा है तो बराबर मात्रा में गुड़ डालिए, तभी बढ़िया टेस्टी बन करके हमारी खटाई जो है तैयार होगी। तो इसमें सारी चीज़ें हमने देखिए डाला है, हमने इसमें हल्दी पाउडर डाला है, लाल मिर्च पाउडर डाला है, तो इससे बहुत टेस्टी लगेगी। तो इसमें हमने जो हल्दी पाउडर डाला है, लाल मिर्च पाउडर डाला है ना, वो और जो हमने तड़का लगाया, उससे ये खटाई बहुत ही टेस्टी, बहुत ही बढ़िया बन करके तैयार होती है। जिस तरीके से मैंने, जिस ट्रिक से मैंने बताया है, आप लोग उसी ट्रिक से इसको बना के देखिएगा, बहुत टेस्टी लगेगी। तो फ्रेंड अगर ये वीडियो आप लोगों को पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, प्यारा से एक कमेंट ज़रूर करिएगा कि आपको ये खटाई की रेसिपी कैसी लगी, और प्लीज़ बना करके ज़रूर ट्राई करिएगा, तभी आपको पता चलेगा कि मैंने रेसिपी जो बताई है वो अच्छी बताई है या फिर अच्छी नहीं बताई है। तो देखिए लास्ट में हम इसमें डाल देंगे जीरा पाउडर और हमारी खटाई बन करके तैयार हो गई है। गुड़ को हमें ज़्यादा नहीं पकाना है, बस थोड़ी देर मेल्ट कर लेना है, तब हमारी खटाई तैयार हो जाएगी। तो देखिए फाइनली कितना बढ़िया कलर आया है, कितना बढ़िया इसका टेक्सचर है, कितनी गड्ढी गड्ढी हमारी खटाई बन करके तैयार हुए। भाई मेरे मुंह में तो पानी आ रहा है खटाई देख करके, इतनी टेस्टी, इतनी बढ़िया, इतनी परफेक्ट तरीके से बनी थी खाने में, तो क्या ही स्वाद बताऊं। आप लोग प्लीज़ बनाकर ट्राई करेंगे तभी आप लोगों को पता चलेगा कि कितनी टेस्टी है ये। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, बाय।